पुराने समय से अफगानिस्तान को कमजोर समझ कर पाकिस्तान हर मामले में उसे सताता रहा है और अफगानिस्तान को आगे रख कर माल कमाता रहा है लेकिन कहा जाता है कि जब आँख खुलती है तो कमजोर भी बादशाह को धमकाने लगता है और नुकसान भी पहुचाने लगता है ठीक वैसे ही अफगानिस्तान और पाकिस्तान के साथ हो रहा है और अब अफगानिस्तान पाकिस्तान को चोट पहुंचा रहा है लेकिन अफगानिस्तान का आरोप है कि उसके देश में मौझूद अराजक तत्मों को पाकिस्तान शह देता है और परेशान करता है और चाहता है कि अफगानिस्तान पाकिस्तान के नीचिर है इसी कारण अब इसलामबाद को दर्द देने लगा है और इसी कारण काबुल में पाकिस्तान दूतावास ने कहा है कि वो अफगानिस्तान के राजधानी में अपने वाणिजिक कारेले को सुरक्षा कारणों से कि रोजाना सेकडों लोग इलाज सामान लेने ले जाने और विश्विद्यालों में शिक्षा के उदेश इसे वीजा के लिए आवेदन करते हैं। लेकिन इसकी असली वज़ा पिछले सब्ताह की घटना है जिसमें अफगानिस्तान आर्मी ने पाक आर्मी पर हमला कर एक ब्रिगेडियर समेट साथ जवानों की हत्या कर दी। पाकिस्तानी दूतावास की गाड़ियों को मोटर साइकलों द्वारा टक कर भी मारी जाती है। जो हम पहले आपको बता चुके हैं। कुछ और भी बज़ा है जिसे हम आपके सामने रख रहे हैं। पाकिस्तान का मनना है कि अफगानिस्तान दूसरे देशों के साथ वही करे जो मैं कहूं। जबकि इस बात को लेकर अफगानिस्तान इंकार करता रहा है। पाकिस्तान को मिर्ची तब ज्यादा लगती है जब अफगानिस्तान भारत के साथ अपने संबंधों को और प्रगाड़ करता है। इससे इसलामवाद को मिर्ची ज्यादा लगती है। तो अब आप समझ चुके होंगे कि पाकिस्तान के दूतावास बंद करने का क्या मतलब है और इसका क्या कारण है